हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ IQZ6 Pro 5G मुवाइल में एप हाइड कैसे किया जाता है वो दोस्तो कुई सी भी एप हो PUBG हो या Free Fire हो या Call of Duty हो या Instagram या Facebook XYZ दोस्तो किसी भी एप को आप अपने मुवाइल में हाइड कर सकते हो और इसके साथ साथ मैं यह भी आपको बताऊंगा कि हाइड वाली एप को चलाया कैसे जाता है तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको मुवाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है मुवाइल की सेटिंग ओपन होने के बाद स्कॉल करेंगे यहाँ पर दोस्तों दिखे सिक्योरिटी का ओप्सिन दिखाई देगा सिक्योरिटी के ओप्सिन पर किलिक करेंगे उसके बाद थोड़ा स्कॉल डाउन करेंगे यहाँ पर दोस्तों दिखे प्राइविसी एप इनिकरेप्शन का ओप्सिन आएगा इस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर दिके set privacy password बता रहा है यानि आपको एक यहां पर 6 अंको का दोस्तों privacy password बनाना होगा अगर आप password option पर क्लिक करोगे तो यहां से 4 डिजिट में रख सकते हो आप pattern में भी रख सकते हो और आपने नाम भ आपसे पूछे जाएंगे तो एक्सराजर यहाँ पर आप कुछी भी डाल दीजे इससे क्या होगा अगर इन फ्यूचर कभी भी आप प्राइबिसी पासओर भूलोगे तो जब उसको फॉर्गेट करने के लिए जाओगे तो वहाँ पर दोस्तो आंसर मांगेगा तो यह आंसर आपको याद रहे उसके बाद आप डन कर दीजे डन करने की बाद फ्रेंड्स यहां बदेगे हाइड एप का दोस्तो ओप्शन दिखाई देगा इस पर आपको क्लिक करने के बाद वि लगा देंगे और ओके कर देंगे तो इसी प्रकार से जितनी भी एप आप हाइड करना चाहते हैं उनके सामने टिक मिलेगा तो टिक को आप इस प्रकार से दोस्तो इनेबल कर दीजे तो दोस्तो यह जो है एप सक्षेश्पली मोबाईल में हाइड हो चुगी चलिए मैं क्या होता आप जो है दोंगली लेजिए और स्क्रीन पर रखने के बाद उपर की तरह इस प्रकार से स्लाइट कर दीजे स्लाइट करने के बाद दोस्तों जो आपने प्राइविसी पासओर बना के रखा है अपने मोईल में वो दोस्तों आप यहां से डाल देंगे तो आप को चोरी-चोरी छुपके-छुपके चला सकते हो अगर वीडियो मेरा आपको प्रसंद आ है तो प्लीज वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूले क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे ही रोजयना इंट्रेस्टिंग वीडियो आप लोगों के ल आता रहता हूं